हेलो दोस्तों, Drishti IAS के in NEWS programme में आपका स्वागत है और मैं हूं हिमांशु। वैश्विक परिस्थितियों में जब भी हम संकट की स्थितियां देखते हैं, हमेशा हमें दो तीन बड़े देशों का नाम सुनने को मिलता है, जैसे अमेरिका, रूस, चीन और भारत भी। हम कह सकते हैं कि हमारे जो हित हैं, भारत के हित ही हमारे लिए महत्वपूर्ण होते हैं। इस वक्त जो एक बड़ी खबर है वो ये भी है कि पिछले हफ्ते जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में यूक्रेन संकट के दौरान जो वोटिंग की जानी थी, एक प्रस्ताव लाया गया था, उसमें भारत ने रूस के विरोध में मतदान नहीं किया, भारत से तटस्थ रहा। तो ये एक बड़ा सवाल बन जाता है हमारे परीक्षा के लिहाज से कि इसका विश्लेषण किया जाना महत्वपूर्ण है और सवाल का उत्तर देना भी जरूरी है, क्योंकि इससे हम भारत के जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध हैं उनको और बेहतर तरीके से समझ पाते हैं और इसका उत्तर दे पाते हैं। तो जो टॉपिक है वह है भारत ने क्यों नहीं किया रूस के खिलाफ वोट। और पहले भी इस तरह की कई बार घटनाएं देखने को मिली हैं, ऐसी स्थितियां देखी हैं हमने जब भारत ने रूस के खिलाफ प्रत्यक्ष रूप से ना जाकर के तटस्थता की नीति अपनाई है। तो इसी पूरे मुद्दे को आज हम डिस्कस करेंगे और इससे रिलेटेड जो डायमेंशंस हैं उन पर बात करते हैं। पहले हम न्यूज़ की बात कर लेंगे, न्यूज़ में क्या-क्या पॉइंट आए हैं। इसमें एक और बात यह है कि जब रेजोल्यूशन लाया गया संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में तो रूस ने इसको वीटो कर दिया। तो ऐसे में वीटो पावर का दुरुपयोग यहाँ पर माना जा रहा है। तो वीटो पावर क्या है, किसको दी गई है, हालांकि वैसे तो कई सारे लोग आप में से जानते ही हैं कि वीटो पावर क्या है, लेकिन फिर भी हम एक बार इसको समझ लेंगे। भारत ने इस पूरी प्रक्रिया में एक अलग पक्ष अपनाया, एक तरह से वोटिंग प्रक्रिया में शामिल ही नहीं हुआ। तो भारत क्यों इससे अलग रहा, इसको भी जानेंगे। रूस का भारत को क्या समर्थन रहा है, भारत का रूस को क्या समर्थन रहा है, इसको भी जानेंगे। भारत रूस संबंधों को देखते हुए निष्कर्ष समझेंगे कि इस समय भारत के सामने किस तरह की चुनौतियां आने वाली हैं। रूस का समर्थन करना या अमेरिका का समर्थन करना क्या भारत के लिए सही होगा और क्या दबाव भारत पर आएंगे, एक सवाल इसी से संबंधित रहेगा जिसे आप मेंस के स्तर पर लिखने का अभ्यास करेंगे। यह विषय जीएस पेपर टू के अंतर्गत आता है, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड यहाँ पर महत्वपूर्ण विषय के रूप में हम लिख सकते हैं। ठीक है, तो न्यूज है Russia's action fuel calls for UN to rein in Security Council veto power. और दूसरी भी न्यूज इसी से रिलेटेड है, what is veto power, what is it and how many times Russia has used it in favour of India, यानी कितनी बार इसको रूस द्वारा भारत के पक्ष में उपयोग किया गया है। तो न्यूज से हम शुरुआत करते हैं। तो रूस द्वारा यूक्रेन संकट पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की कार्रवाई पर वीटो किया गया था।
और इसके बाद ही ये पूरा मुद्दा सामने आया है। तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में यूक्रेन संकट को लेकर के प्रस्ताव लाया गया था, जिसमें रूस द्वारा यूक्रेन से अपनी सेना को तत्काल रूप से हटाने की मांग की गई थी। हालांकि जिन देशों ने, अमेरिका और उसके समर्थित देशों ने इस प्रस्ताव को लाया था, उनको ये बात पहले से मालूम रही होगी कि रूस इस पर वीटो कर देगा, लेकिन फिर भी इसका एक महत्व ये तो रह ही जाता है कि इससे अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया का पता चलता है। तो जैसा उनका अनुमान था, इस पर रूस ने वीटो भी कर दिया। इसमें जो वोटिंग हुई उसको अगर हम देखें तो 11 वोट इसके समर्थन में पड़े। रूस तो विरोध में था ही इसके, रूस वैसे भी अपने खिलाफ मतदान नहीं देता। और भारत, चीन और यूएई ने खुद को इससे अलग रखा, ना पक्ष में ना विपक्ष में। ठीक है, तो जब ये पूरी प्रक्रिया हुई तो कुछ देशों के समूह, छोटे और मध्यम आकार के जो देश हैं, उन्होंने इसका विरोध किया। इसको एक तरह से जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रक्रिया है उसका विरोध बताया और ऐसा कहा कि जब कोई देश संघर्षरत प्रयासों में लगा हुआ रहता है तो यूएन का एक चार्टर भी ऐसी बात करता है, तो उसको वो तो उसको वीटो करने की प्रक्रिया में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। इन देशों में Liechtenstein, Costa Rica, Estonia, Ireland, Mexico, New Zealand, Qatar और स्वीडन जैसे देश शामिल थे, जिन्होंने वीटो शक्ति के दुरुपयोग की बात कही और ऐसा एक प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र महासभा में लाए जाने की भी बात कही, जिसमें रूस के खिलाफ वे प्रस्ताव लाएंगे। तो वहां पर तो वीटो का उपयोग भी नहीं हो पाएगा। तो वीटो पावर होती क्या है? देखिए, यूनाइटेड नेशंस के कई सारे जो अंग है उसमें से सबसे एक जो प्रमुख अंग माना जाता है वह यूनाइटेड नेशंस का सिक्योरिटी काउंसिल है, यानी सुरक्षा परिषद। तो यूनाइटेड नेशंस से रिलेटेड जो भी सुरक्षा से संबंधित मामले हैं, अंतर्राष्ट्रीय शांति, सद्भाव और जो भी सुरक्षा बनाने का काम है, वह यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल देखती है, जिसके अंतर्गत पंद्रह सदस्य राष्ट्र शामिल हैं और इन पंद्रह सदस्यों में से दस सदस्य अस्थायी हैं और पांच सदस्य स्थायी हैं। ठीक, जो पांच स्थायी सदस्य हैं उसमें एक प्रमुख बात यह है कि उन सदस्यों को वीटो का अधिकार दिया गया है। यहाँ वीटो का मतलब हुआ कि यदि ऐसा कोई प्रस्ताव जिससे कोई भी स्थायी सदस्य की अगर हम बात करें तो वह उसके विपक्ष में एक तरह से जाकर के वोट दे सकता है, यानी इसे हम वीटो कहते हैं। और वीटो कर देने पर जो भी प्रस्ताव लाया गया है वह निर्णय आगे नहीं भेजा जा सकता और वह निरस्त मान लिया जाता है। तो सुरक्षा परिषद का जो निर्णय है वह बाध्यकारी है सदस्य देशों पर और उसका पालन जो है प्रत्येक सदस्य देश को करना होता है। ऐसे में रूस द्वारा जो वीटो किया गया, अपने ही खिलाफ लाए गए प्रस्ताव को एक तरह से शक्ति का दुरुपयोग माना गया है।
लेकिन हमारे लिए सवाल ये है कि इस तरह के जो वीटो शक्ति का दुरुपयोग हमें पहले कब कब देखने को मिला, या दुरुपयोग कहें या उपयोग कहें, कब कब देखने को मिला। तो सबसे ज़्यादा इसका उपयोग रूस द्वारा ही किया गया। और जब हम रूस कह रहे हैं तो इसका मतलब इसमें ये बात निहित है कि हम यूएसएसआर को भी यहाँ पर शामिल करते हुए चल रहे हैं, क्योंकि जब संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन हुआ उस समय रूस ना होकर के यूएसएसआर वहाँ पर मौजूद था, यानी जिसे हम सोवियत यूनियन भी कहते हैं, और Union of Soviet Socialist Republic इसका पूरा नाम रहा है। तो आगे चलकर रूस इसके उत्तराधिकारी के रूप में निकला जब यूएसएसआर का विघटन हो गया। इस आधार पर यूएसएसआर और रूस को हम एक समान मान करके अभी चलेंगे। तो रूस द्वारा लगभग 146 बार वीटो का उपयोग किया गया है। और अमेरिका की बात करें तो अमेरिका का पहला वीटो 1970 में आया और अब तक लगभग बयासी बार अमेरिका ने इसका उपयोग किया है, यानी पहले नंबर पर रूस, दूसरे नंबर पर अमेरिका। इसके अलावा जो अन्य तीन सदस्य देश हैं स्थायी सदस्यों के रूप में जो शामिल हैं सुरक्षा परिषद के, रूस, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन, जैसा आप सब जानते हैं। तो ब्रिटेन ने पहली बार 1956 में जब स्वेज संकट का दौर आया उस समय इसका इस्तेमाल किया था और लगभग अब तक 31 बार ये इस्तेमाल कर चुके हैं। फ्रांस ने भी पहली बार 1956 के दौरान ही वीटो पावर का इस्तेमाल किया और अब तक लगभग 17 बार ये इसका उपयोग कर चुके हैं। चीन की बात करें तो लगभग 18 बार हमें वीटो पावर का इस्तेमाल देखने को मिलता है और इस 18 बार में भी एक बार इसका इस्तेमाल रिपब्लिक ऑफ चाइना के द्वारा किया गया था, जब एक तरह से हम कहें ताइवान उसमें शामिल था। उसके बाद 1971 के दौरान पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना इसमें शामिल हुआ और फिर बाकी 17 बार का इस्तेमाल हम कहें कि पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के जरिए किया गया। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि भारत इस पूरी प्रक्रिया से अलग क्यों रहा, यानी जब वीटो प्रक्रिया रूस ने अपनाई और अन्य सदस्यों ने इसका समर्थन किया तो अगर हम भारत का एंगल देखें तो भारत क्यों नहीं इसमें शामिल हुआ। इसको जानने के लिए हमें समझना होगा भारत रूस संबंधों के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा पुराने हैं और ऐतिहासिक संबंध हैं। तो भारत, पहली बात तो ये कि एक संप्रभु देश है, ऐसे में भारत खुद डिसाइड करेगा कि भारत को किस पक्ष में रहना है या किस पक्ष में नहीं रहना, या फिर दोनों ही पक्षों से तटस्थ रहना है। और हम एक पहले भी एक नीति देखते रहे हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन के रूप में। भारत पहले भी किसी गुट का सदस्य बनने से बचता रहा है और एक तटस्थ रूप में बात करता रहा है। तो ऐसा ही हम एक एंगल ये भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा रूस की अगर हम बात करें, यानी रूस में यूएसएसआर भी शामिल है, तो हमेशा से ही भारत का एक परखा हुआ सहयोगी रहा है। यहाँ परखा हुआ का मतलब ये हुआ कि भारत को जब भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी मुद्दे को लेकर के मदद की आवश्यकता हुई, उस समय यूएसएसआर के रूप में हो या रूस के रूप में हो, वह हमेशा ही सामने आया।
इसके अलावा भारत ने भी रूस की जो भी उससे उसके मुद्दे थे उससे संबंधित उसमें मदद की है। जैसे हंगरी का मुद्दा जब रहा, चेकोस्लोवाकिया का रहा, 1979 से लेकर 1980s तक का जब रूस द्वारा अफगानिस्तान पर हमला किया गया तब भी तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने एक तरीके से रूस के बचाव में ही बात कही थी, यूएसएसआर के बचाव में। कंबोडिया पर भी भारत ने रूस का समर्थन ही किया। 2014 में जब क्रीमिया की बात आती है तब भी आक्रमण के दौरान जब ऐसा एक मत लाया गया, प्रस्ताव लाया गया, तो भारत ने इसमें हिस्सा ही नहीं लिया, एक तरह से रूस का समर्थन दिखाई दिया। इसमें एक और पॉइंट जो आता है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है, तो भारत द्वारा राष्ट्रीय हितों को महत्व देने के साथ क्षेत्रीय अखंडता और देशों की संप्रभुता के सिद्धांतों का समर्थन किया गया है। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है यहाँ पर जो लिखी गई है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत द्वारा राष्ट्रीय हितों को महत्व दिया जाता है। यहाँ राष्ट्रीय हितों से मतलब ये हुआ कि जब हम बात करते हैं कश्मीर मुद्दे की, तब हमें ये समझ में आता है कि वह मुद्दा भारत का राष्ट्रीय हित से जुड़ा हुआ मुद्दा है और हम नहीं चाहते कि उसमें अंतर्राष्ट्रीय समुदाय शामिल हो। तो ऐसे में भारत का कहना ये भी है, एक एंगल हमें ये दिखता है कि जो यूक्रेन का मुद्दा है वह रूस के द्वारा एक रूस और यूक्रेन के बीच का मुद्दा हो सकता है। हालांकि अगर भारत ऐसा कहता है तो कोई भी देश ऐसा कह देगा कि मान लीजिए चीन ऐसा कह देगा कि फिर तो जो भी दक्षिण चीन सागर का विवाद है वो भी हमारा ही मुद्दा है, तो ऐसा नहीं है। दरअसल राष्ट्रीय हित का यहाँ पर बात यह भी आती है कि जब भारत के राष्ट्रीय हितों की बात आई तब किस देश ने भारत का समर्थन किया? चीन ने नहीं किया, जाहिर सी बात है। रूस ने किया, यूएसएसआर के रूप में भी किया। लेकिन भारत यहाँ पर एक तरफा ये नहीं कह रहा कि हम केवल राष्ट्रीय हित की ही बात करते हैं। भारत का ये भी कहना है कि हम इसके अलावा जो क्षेत्रीय अखंडता है, यानी कि कोई क्षेत्र अपने आप में महत्वपूर्ण है, और देश की संप्रभुता का भी हम सिद्धांत का समर्थन करते हैं। यानी अगर हम कहें कि यूक्रेन एक छोटा देश था, उसके पास सैन्य शक्ति इतनी प्रबल नहीं थी, ऐसे में रूस द्वारा किया गया आक्रमण हम उसको एक तरीके से पूरी तरह से सही भी नहीं ठहराएंगे, हम देश की संप्रभुता का भी सम्मान करते हैं। यानी एक बैलेंस अप्रोच यहाँ पर भारत की हमें दिखाई देती है। अब इसकी अगर हम बैकग्राउंड को देखें, जैसे हमने कहा कि कश्मीर का मुद्दा जब रहा, रूस ने समर्थन किया, कब कब ऐसा हमें देखने को मिला, तो 1948 में जब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का मुद्दा लाया गया, यानी विशेष रूप से हम बात कर रहे हैं कश्मीर मुद्दे की, तो उस समय भी हमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कोई खास सहयोग देखने को नहीं मिल रहा था। आगे चलकर भारत के समर्थन में जब समर्थन देने की बात आई, भारत के पक्ष लेने की बात आई, तब रूस ने कई बार अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल भारत के हितों के लिए किया है। तो पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में जब कश्मीर में मुद्दा आया तो उस पर यूएसएसआर ने भारत के समर्थन में वीटो पावर का इस्तेमाल किया। पहला पॉइंट यहां पर दिखा। उसके बाद आगे चलकर 1961 में जब पुर्तगाल ने गोवा को छोड़ने से मना कर दिया था, और ऐसा इस एक यूएन चार्टर का इस्तेमाल करते हुए इस मुद्दे को यूएन में ले जाने की कोशिश की थी और इस मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनाने का प्रयास किया था। उस समय भी रूस ने यानी कि यूएसएसआर ने गोवा के मुद्दे पर यहाँ पर वीटो पावर का इस्तेमाल किया था और इसको एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनने से रोका था। उन्नीस सौ बासठ में देखने को मिलता है जब आयरलैंड द्वारा कश्मीर मुद्दा उठाया गया। आयरलैंड ने भी इस बात को ऐसे कहा कि जो भारत है, भारत इस मुद्दे को सीधे सीधे सुलझाए, पाकिस्तान से बातचीत करे, लेकिन भारत उस समय इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए तैयार नहीं था। इस दौरान भी यूएसएसआर ने वीटो का इस्तेमाल किया। उन्नीस सौ इकहत्तर में हम देखते हैं जब बांग्लादेश का मुद्दा सामने आया, भारत ने जाकर के बांग्लादेश की मदद की। तो उस समय जो पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान वाली कहानी थी, तो पूर्वी पाकिस्तान की जब मदद की तब भी रूस ने भारत के समर्थन में दो तीन बार वीटो पावर्स का इस्तेमाल किया और इस मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनने से रोका। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, हमें ये बात समझाते हैं कि क्यों रूस के पक्ष में भारत की नीति एक सहानुभूति की रहती है, एक सहयोग वाली रहती है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम भारत रूस संबंधों को देखें तो यहाँ पर भी हमें कई सारे पॉइंट देखने को मिल जाएंगे ताकि ये मुद्दा हम और अच्छे से समझ सकें। तो भारत के रूस के साथ राजनयिक, आर्थिक, सामरिक और सांस्कृतिक संबंध रहे हैं शुरुआत से ही। हालांकि वैसे भारत रूस संबंधों का विश्लेषण बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन अपनी क्लास के अकॉर्डिंग हम इसमें उतनी बात करेंगे जो हमारे लिए इस टॉपिक को हमें समझा सकेगी। तो एक संगठनों की बात करें तो ब्रिक्स भी भारत और रूस का एक साझा संगठन है, साझा मंच है। शंघाई सहयोग संगठन में भी भारत भी शामिल है, रूस भी शामिल है। ठीक, इसके अलावा रक्षा के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा सहयोग रूस के साथ भारत का रहता है। रूस बहुत बड़ा भारत का शुरुआत से ही हथियारों का निर्यातक देश रहा है भारत के लिए, और भारत अब रूस के साथ मिल करके हथियारों का निर्माण कर रहा है। लगभग पैंसठ प्रतिशत जो भारतीय सशस्त्र बलों के पास उपकरण हैं, ऐसा कहा जाता है कि वे रूसी मूल से संबंधित हैं, रूस से ही हमने प्राप्त किए हैं। इसके अलावा ब्रह्मोस में हम भारत रूस का समर्थन देख सकते हैं। एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल डील हुई वो भी हमने रूस से लिए। एक अभ्यास होता है भारत और रूस की सेना का इंदिरा, यानी इंडिया रशिया एक्सरसाइज, ये भी महत्वपूर्ण है। आर्थिक क्षेत्र हालांकि बहुत लंबा नहीं है, यानी हमारे रूस के साथ जो आर्थिक संबंध है वे बहुत ज़्यादा आगे नहीं है, केवल दस अरब डॉलर का ही यहाँ पर योगदान हमें दोनों देशों के बीच में द्विपक्षीय व्यापार देखने को मिलता है, और ये दो हज़ार बारह के आंकड़ों के मुताबिक हमने ऐसा लिखा हुआ है। इसके अलावा भारत रूस जो वार्षिक शिखर सम्मेलन है उनका भी आयोजन किया जाता है। टू प्लस टू डायलॉग्स की हम बात कर सकते हैं। दस साल का जो रक्षा समझौता किया गया है उसकी बात कर सकते हैं। दोनों देश मिलकर के हथियारों का निर्माण करेंगे। तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं हमारे सामने भारत और रूस के संबंधों को समझने के लिए, ठीक है। अब बात करें निष्कर्ष क्या हो सकता है, यानी संबंध अच्छे हैं तो क्या सब कुछ एक तरफा ही चला जाएगा, रूस के पक्ष में ही जाएगा? ऐसा नहीं है। भारत इस समय जो बदलती वैश्विक परिस्थितियां हैं उसके हिसाब से अन्य पश्चिमी देश हैं जैसे कि फ्रांस है, ब्रिटेन है, अमेरिका है, इसके साथ सहयोग बढ़ा रहा है। इसके अलावा एक क्वाड मंच की बात आती है, इसमें हम यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत को शामिल देखते हैं। इस समय चीन को काउंटर करने के लिए एक बड़ा मंच के रूप में सामने आ रहा है। यहाँ एक न्यूज़ भी देख सकते हैं जहाँ ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर ने कहा है कि India is natural leader of Quad in Indo Pacific region, क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन में जो इंडियन ओशन वाला एरिया है वहाँ पर भारत सीधे सीधे पूरे ओशन क्षेत्र के लिए एक प्रमुख एरिया में मौजूद है। ठीक, तो अमेरिका से बढ़ते जो सामरिक संबंध है वे भी भारत के लिए महत्वपूर्ण है, खासकर एक ऐसा धड़ा जो रूस और चीन और पाकिस्तान के विरोध में हमें दिखाई देता है। पाकिस्तान को अगर हम शामिल ना भी करें तो रूस और चीन के विरोध में दिखाई देता है। इसके अलावा भारत के हित के एंगल से देखें तो रूस, चीन और पाकिस्तान का गठजोड़ हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और ऐसे समय में हालांकि रूस स्पष्ट रूप से नहीं कहता है कि वो पाकिस्तान के साथ है, हर देश के अपने हित हैं, ऐसे में वो किसके साथ दिखता है ये जरूरी नहीं है कि अन्य देश के विरोध में ही हो, ये बात भी समझने वाली होती है। ऐसे में अमेरिका से बढ़ते सामरिक संबंध और रूस एक तरफ होगा, एक तरफ अमेरिका होगा, तो जाहिर सी बात है कि अमेरिका के द्वारा भारत पर यह दबाव बनाया जाता रहा है और आगे भी बनाया जाता रहेगा कि भारत रूस का कितना ज़्यादा समर्थन करे, कितनी डील करे। लेकिन एक एंगल ये भी है कि अमेरिका या अन्य देश भी इस बात को समझते हैं और जानते हैं कि जब भी भारत को किसी तरह के सहयोग की आवश्यकता पड़ी है इतिहास में, तब रूस ने उसका समर्थन किया था, ना कि अमेरिका ने। ऐसे में भारत को इस बातों को लेकर के भी अपना पक्ष रखने का एक मौका मिलता है। और जो अंतिम प्रयास है वो यही है कि वैश्विक शांति के प्रयासों में बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी ली जानी चाहिए और इस तरह के जो भी अशांति की स्थितियां चल रही हैं उनमें कूटनीतिक वार्ता के जरिए उनको शांत और सुरक्षित माहौल बनाने का प्रयास करना चाहिए। तो आज का जो सवाल है वो क्या बन सकता है? सवाल है, रूस के संबंध में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत का तटस्थ रहना भारत की पारंपरिक रणनीति का एक हिस्सा है। उपरोक्त कथन का मूल्यांकन करते हुए बताइए कि भविष्य में भारत को किन चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। तो एक स्टेटमेंट दिया है जो भारत के लिए बताता है कि रूस के संबंध में जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत का तटस्थ रहना है ये उसकी पारंपरिक नीति को दर्शाता है, एक हिस्सा है ऐसा कहता है। तो आपको बताना है कि ऐसा क्यों कहा गया है। स्टेटमेंट के पक्ष में कुछ बातों का हमने जिक्र किया है, ऐतिहासिक जो पृष्ठभूमि रही है उसको आप बता सकते हैं। इसके अलावा जो आगे कहा गया है कि भविष्य में किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, इसमें अमेरिका वाला और बदलती वैश्विक परिस्थितियों वाला एंगल आप डाल सकते हैं, क्योंकि भारत के लिए प्रमुख चुनौती चीन बना हुआ है और चीन को काउंटर करने में भारत का सहयोगी अमेरिका है। ऐसे में रूस की तरफ बहुत ज़्यादा भारत नहीं जा सकता, तो एक संतुलन बनाने की स्थिति की आवश्यकता होगी। इस हिसाब से इस, इस उत्तर को आप लिखेंगे। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। इस उत्तर को लिखने का अभ्यास कीजिए। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए। शुक्रिया।